नमस्कार बाजार आज और कल में आप सभी का स्वागत हैं, मैं हूँ स्वाथी रायना बताएंगे इस शो में बाजार में आज का पूरा आक्शन साथी कल के लिए स्ट्राटेजी और शेरों में कमाई के शांदार मौके भी आप भी पूर सकते हैं हमसे सवाल, नमबर हमारा नोट कर लीजिए 022-23001634 या पिर आप हमें 022-23001635 पर कीजिए कॉल Facebook पर at the rate Zee Business online, Twitter पर at the rate Zee Business अपने सवाल भेज़ तकते हैं हैश्टाइग Bazaar आज और कल लिख कर और आपकी कल की तयारी कराएंगे Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनल सिंग भी और खास महमार मारकेट एक्सपर सुधी बंदुपाध्य है हमारे साथ हैं आज सुधीप सर का स्वागत करते हैं आज के हम शो में और सबसे पहले बाजार क्या आज का कारोबार जरा जान लेते हैं कारोबारी हफ़ते के पहले दिन यानी सोंवार को बाजार में उतार चड़ावाला मूड माहौल देखने को मिला सेंसेक्स 99 चड़कर 62,700 के पार बंद हुआ निफ्टी 38 संग चड़कर 18,600 के उपर बंद हुआ बैंक निफ्टी 44 संग गिरकर 43,950 के बेहद करीब जाकर हुआ आज बंद और जी बिजनिस के मैंड़िजिंग एरिटर अनिल सिंग भी से समझते हैं आज के बाजार में उतार चड़ा भरा माहौल क्यूं देखने को मिला नए हफ़ते की शुरुआत करने के लिए भारती बाजारों के पास धेर सारे संकेत थे और जादातर संकेत पॉजिटिव साइट पर एक और जाएं दुनिया बरके बाजारों से संकेत लें तो अमेरिकी बाजारों में तेजी का रुजान बनता हुआ दिखा इस हफ़ते आने वाली फेड की पॉलिसी में 70% जानकार अमेरिका में मान रहें कि इस बार ब्याज़रे नहीं बढ़ेगी और फेड ब्याज़रे बढ़ाने से अपना हाथ रोकेगा और इन सब के बीच में कच्चा तेल तेजी से गटकर 74 डोलर के आस पास आता दिखा तो तीन अच्छे संक्यत आपके लिए ग्लोबल मारकेट से हमारे अपने बाज़रों के संक्यत भी मजबूती के थे हैं मौन्सून की अच्छी प्रोग्रेस बाज़रों में जोश बढ़ती फैक्टर था तो वो सिर्फ एक की हमारे पिछले दो तिन जिनों से एफाइस ने खरीदारी से हाथ रोका है थोड़ी से बिक्वाली के आंक रहे आपको शुकरार के सेशन में आते हो दिखे तो इन संक्यतों के बीच में जब आज ग्लोबल मारकेट के मजबूत संक्यतों के चलता है हमने शुरुआत की हरे निशान के साथ लेकिन उतनी तेजी बनने ही पाई जितनी शायद लग रही थी अथा जार च्छसों के आसपास खुले अथा च्छसों पैंतिस का हाई बनाया और पूरे दिन बर मुश्किल से साथ सतर पॉइंट की रेंज में निफ्टी ने बने रहने में काम्याब रहा तो भारत से जुड़े वे सेक्टर जिसमें बैंक साप लेकर चल सकते हैं यहां पर आज प्रॉफिट बुकिंग आई और यह लगाता लाल निशान में दिखे तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों अलग अलग डायरेक्शन में दिखे चा हुआ देड़ दो दिनों के हलके फुल के करेक्शन के बाद वापस से मिटकेफ शेरों में टेज रफ़तार बनती हुए दिखिए और स्टॉक स्पेसिफिक जबर्दस खरीदारी होती दिखिए एक और आप देखिए जहां बैंक्स कमज़ों थे लेकिन अन्बी एफसी शेर फाइनस कमज़ों के शेर तेज दोड़ लगाते हुए नज़रा है तो ओरॉल बाजार में रुजान तेजी का बना हुआ है इंडेक्स थोड़ा साहल का जरूर है वज़े कि कल महेंगाई के आंक्रे आने वाले हैं और अमेरिका के भी आंक्रे हैं हमारे यांके भी आंक्रे जाने वाले हैं इसके अलावा फेड की बैठक है तो धेर सारी इवेंट्स है और इसके लावा चीन यूरोप से भी धेर सारे डेटा आने वाले तो ये एक बड़ा हफता बाजार के लिए साबित होने वाला है लेकि सोचे बड़े हफते के पहले बड़ी चोटी सी दायरे मे आज दिन पर बाजार ने कारोबार किया और इंडेक्स से अगर आपको लगता है कि सुस्ती रही तो आप बिल्कुल गलते है क्योंकि पूरा का पूरा एक्शन मिटकेप और स्वांकेप शेरों में जबर्दस आज बढ़ता हुआ नजर आया आए बाकिन एक्सपर सुधीब बंदुपाध ध्याएक की तरफ चलते हैं सुधीब सर जैसा अनल जी भी कह रहे हैं कि पूरा हफ़ता काफी इवेंटफुल बाजार के लिए रहने वाला है इन फाक्ट शाम को जो महंगाई के आंक्रे आए आर्थिक मोर्चे पर हम इन फाक एक प्लाटफॉर्म सेट किया जा रहा है फॉर दे रेस्ट अप दे वीग जी बिल्कुत सही जैसे आपने जिकर किया है मार्केट खतम होने के बाद जो महंगाई के आंक्रे आए वो एक्सपेक्टेशन से बहतर आए मतलब कम आया एक्सपेक्टेशन था उससे नीचे आके 4 एक्सपेक्टेशन से बहतर आए तो इसका जरूर पॉजिटिव असर मार्केट में कल देखने को मिलेगा और जैसे अनिल जी जिकर कर रहे था आप भी ऐशारा कर रहे थे उसके तरफ यू एस के भी जो आक्रे आए थी वो जो मार्केट का क्सपेक्टेशन सा उससे बहतर थ आप देखने की बात यह है, खास बात यह है कि US Fed इंटरेस्ट रेट के बारे में क्या एक्शन लेती है और जैसे माना जा रहा है कि करीबन 70% जो एक्सपर्ट्स है वो सोच रहा है कि इस बार US Fed ब्यासदर नहीं बढ़ाएंगे और एक पॉज शाहिद लेंगे और अगर ऐसा ह नहीं हुआ तो ग्लोबल मार्केट्स के लिए और इंडियन मार्केट्स के लिए भी वो पॉजिटिव स्थापित होगा क्योंकि ग्लोबल इन्वेस्टर्स का रिस्क अन मूड पर करार रहेगा और जिसके जरीए वो डॉमेस्टिक मार्केट में भी खरीदारी करेंगे जो अनिश्चित एक ही फैक्टर डोमेस्टिक मार्केट के लिए रहा है वो मॉनसून, अगर मॉनसून ठीक ठाक हुआ तो मुझे लगता है कि इंडियन मार्केट सा अच्छा मोमेंटम के साथ कामकाज करना चाहिए, सेक्टर स्पेसिफिक जरूर रहना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में अभी भी थोड़े हेडविंट्स है, कुछ एकॉनमीज में ग्रोथ कम है या रिसेशन जैसा माहूल है, पर अगर यूएस में ब्यासदर नहीं बड़ा और इंडिया का मॉनसून ठीक ठाक रहा, तो इंडियन मार्केट अच्छा रहेगा. बिल्कुल, तो ये तो रहे कुछ मेजर इवेंट्स और आने वाले जो ट्रिगर्स है, उस पर बाजार की चाल कैसी रह सकते हैं, उस पर चर्चा, आईए अब कुछ दर्शपों से बातचीत करते हैं, दुरगापुर से मिंटूनाथ हमारे साथ हैं, नमस्कार, बताएए कौ अच्छा और कितने लंबा विव है आपका कब तक रखना चाहरे हैं, पाँच साल के लिए जिन्दल स्टेंलिस पर इनका सवाल है सुदीप सर, मुनाफ़ अच्छा है क्योंकि इनकी खरीद से तो डबल है फिलहाल स्टॉक का भाव, अच्छे लेवल्स पर एंट्री, अच् जादा इस पर क्या रहीगे आपकी स्ट्राटेजी? आएगा आने वाले दिनों में, कुछ क्वाटर्स या कुछ महीने में या कुछ टाइम के लिए अगर दबाव भी रहा, तो उसके कोई फरक नहीं पड़ता, क्योंकि आपका नजरिया लंबी अवधी का है, आपको यहां से भी बहुत अच्छा रिटरन मिलने की उम्मीद र आपके लिए ही सलहा आपके लिए आरही है हमारे आज के एक्सपर्ट की जिन्दर स्टेनलेस पर सुदिप जी कि राय आपके लिए आई अगले कॉलर से बात करें बहार से अर्मान हमारे साथ है, नमस्कार बताएए कौंसे स्टॉक पर सवाल है आपका? तो इसका आने वाले समय में ज्या इसका रेट होगा तो अभी तो कम चल रहा है ये मैं मुझे जानना है ओके 24,000 का नुकसान इन है आगे कैसा रेट देख पारे लेकिन आज तो अच्छी मजबूती हमने देखी है इस टॉक में क्योंकि जो एक न्यूस बेस्ड हमें इवन देखने को मिला नौ से ना कि जो ओर्डर से तमाम जितने भी शिपिंग बिल्डिंग शेर उसमें तूफान ही तेजी हमें देखने को मेरे उसमें मजगाव डॉग भी शामिल था सर आने वाले टाइम में मजगाव डॉग के क्या आपको लेवल्स और फंडमेंटल्स नजर आ रहे ची देखिए फंडमेंटली तो ये शेर स्ट्रॉंग है कंपनी भी अच्छा प्रदर्श्चन कर रहा है और इनका जो सब्मेरीन रिलेटेड बिजनेस है वहाँ पे जर्मन और बहुत बड़ा जर्मनी से मिला है इनको इसी के कारण शेर बहुत भागा है और शायद जो हमारे दर्शक है जिन्होंने सवाल किया उन्होंने बिलकुल हाइस पॉइंट पे खरीदा 1061 बीच में एक रुका हुआ है हमारी सला तो यह होगी कि अगर आप लंबी अबदी के लिए निवेशित रहना चाहते हैं तो निवेशित जरूर रह सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है पर आपका नजरिया दो तीन साल का रखिए क्योंकि इस लेवल से आपको रिटर्न मिलना जो भी सारे इन शीट स्ट्रॉंग है और हमेशा से अच्छा परफॉर्म करते आ रहे हैं और यह जो सब्मेरीन के ओर्डर्स मिल रहे हैं इसके जरिए और भी परफॉर्मेंस पे इंप्रॉव्मेंट होगा पर वैलुएशन पिक अप के लिए थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि आपने मेरा शेयर है मेरे पास दो शेयर है 1674 की खरीद है मैं जानना चाहता हूँ कि अभी इसमें कुछ मुमेंट नहीं थिक रही तो भोल्ड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए सर एम्टार टेक 1674 की एक खरीद है इनकी हाला कि इनकी खरीद जो अभी करेंट भाव है उससे तो उसके मुकाबले तो इनको अच्छा मुनाफ़ा भी है लेकिन आगे फिलाल जो फ्यूचर है स्टॉक का आपको कैसा नजर आ रहे हैं मैं वराल शेत्र के लिए कहना चाहूंगा कि शॉट टर्म में बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट नहीं दिख रहा है तो आप अच्छे कासे मुनाफ़े में बैठे हैं तो अगर आपका नजरिया शॉट मीडियम टर्म का है तो आप एक्जिट लेके प्रॉफिट बुक कर स सकते हैं पर अगर आप लंबी अफदी के लिए निवेश करने के लिए सोचा था और उसी हिसाब से अपने निवेश किया था तो आप निवेशित रहिए पर इन दाट केस नजरिया दो साल प्लस का रखिए क्योंकि टेक्निलोजी शेत्र में बहुत उतल-पुतल हो रहा है जैसे आपने जरूर सुना है अर्टिफिशल इंटेलिजेंस और यह जो जाट जी पीटी जैसे जो मशीन लर्निंग टेक्निलोजी आ रहे हैं उसके जरिए बहुत टेक्निलोजी शेत्र में बहुत चेंजे आएंगे और उस चेंज का फाइदा शायद इंडियन कंपनी कोन इसमें पीछे रह जाएगा यह आज के दिन में बताना मुश्किल है तो ओवरॉल टेक्निलोजी शेत्र के लिए हमारी सला यह होगी की शॉर्ट मीडियम टर्म के लिए आप दूर रहिए या प्रॉफिट बुक कर लिए तो शॉर्ट मीडियम टर्म के लिए दूर या फ है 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 जी सवाल पूछे सर नमत कर मैं मैं जानला से रामिश्वर खरात बात करो महराश्ट से हां हां है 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 हां स्टॉक बताई अपना मेरा बल्राम पूर्ची नहीं है पात सो ग्यारा पे 200 शेयर पर्चिस किये मैंने पात सो ग्यारा नहीं एक मीनि रुकिए पात सो ग्यारा आपके पास शेयर कॉंटिटी है और पात अब पीए लिए मैंने 200 कॉंटिटी मेरे बास अच्छा दो सो क्वांटिटी है 511 आपका खरीद भाव है ठीक है और कब तक का व्यू है आपका इस पर कब तक अटना चाह रहे हैं जब तक प्रॉफिट ने आता तब तक रखेंगे मैं अच्छा प्रॉफिट कंतजार करें सुधीब सरी बलरामपूर चीनी पर फिलाल तो 21,000 का नुकसान है इनका ये लेवल आपको आते हुए नजर आ रहे हैं तो 11 इनके खरीदें जी बहुत जल्दी तो ये लवल नहीं आएगा मुझे लगता है देखिए शुगर शेत्र में एक स्ट्रक्चरल चेंज हुआ है और इथनॉल ब्लेंडिंग पॉलिसी सरकार के तरफ से जो चेंज हुआ है उसका फाइदा सारे इंटार शुगर इंडास चेंज है तो इस माhol में शुगर की प्राइसे या शुगर प्राइसे बहुत जयादा बढ़ना शायद पॉसिबल नहीं है और इसी लिए सरकार के तरफ से हर तरह से कोशिश किया जा रहा है ताकि शुगर प्राइसेज का ड्रोल में रहे ऐक लिवल रहे और इसी लिए जो export quota है, उसको भी बहुत बारीकी से सरकार के तरफ से monitor किया जा रहा है, तो इस माहौल में मुझे नहीं लगता है कि बहुत बड़ा jump इस share के price में बहुत जल्द आने वाला है, तो अगला एक साल में तो मुझे ऐसा कोई बहुत positive इस शेत्र में नहीं दिख रहा है, fundamentally strong sector है, और अगर आप long term के लिए निवेश करना चाहते है, तो ठीक है, पर otherwise मैं आपको यही सला दूँगा कि कोई opportunity देखके आप इस sector से थोड़ा exit ले लीजिए, maybe election के बाद, central election के बाद आप इस पर वापस ध्याद दीजिए तो रही आपके स्टॉक पर आए सुधीप सर की अगले कॉलर से बात करते संजय हमारे साथ है, नमस्कार बताईए कौन से स्टॉक पर सवाल है आपका गूल इबनिंग मैं मेरा सवाल है बॉली प्लेट पे मेरा अथारा सो का भाव है चिंचे में रजी है कितने शेर हैं ऑके सर नुकसान तो काफी इने काफी उची खरीद है इनके ऐठारा सो की बारा सो च्छे आसे के आस पास तो पॉलिप्लेक्स है अभी क्या करना चाहिए ऐसे टाइम बे तो देखिए हमारी सला तो यही होगी कि अपरिशनिटी देखके exit कर ले counter से और loss book कर ले यहाँ पे इंतजार करना cost price के असपास आने के लिए कोई intelligent काम नहीं होगा exit करके और किसी शेतर में और किसी company में निवेश करे जहाँ पे इनको उनाफा वसूली का opportunity बिलेगा अगले कॉलर से बात करते हैं ग्वालेर से बैदेनाथ हमारे साथ है नमस्कार बताएगे कॉंसा स्टॉक आपके पास है quantity कितनी है और खरीद बियू बताइएगा नमस्कार में नमस्कार सुदीप सर जी आएपास स्टेर्लिंग एन विल्सन के चार 132 शेर से जिका एवेरेज प्राइस 417 है और ये मैंने नमबर 2021 में खरीदा था अब मैं इसमें काफी लॉस है 14,000 है तो इसको मैं एवेरेज कर सकता हूँ या मैं क्या सलाह सुदीप सर था स्टर्लिंग एन विल्सन के 417 की भाव पर इनके पास स्टॉक है भाव के साब से तो इन्हें नुकसान ही है सर कंपनी कैसे लगती है सर आपको और आगे का फ्यूचर फंडामेंटल्स कैसे लग रहे हैं आपको अगर आप निवेशित रहना चाहते है तो जरूर इसमें आवरेज करके और थोड़ा क्वांटिटी खरीद के आवरेज कर लीजिए प्राइस और एक साल प्लस का नजरिया आप रखी इस शेत्र में एक साल प्लस का नजरिया स्टर्लिंग एन विल्सल पर आपके लिए रखने की सला नाकपुर से रश्मी जी से भी बात कर लेते हैं नमस्कार बताईए कौन सा स्टॉक है आपके पास? जी मेरे पास सोना कॉम के शेर्ट है 150 और Вो मैंने 535 में लिये हैं और अशोकलेलाइड शेरर से मेरे पास 300 और वो मैंने 152 में लिये हैं ओके तो नों उसस्टोक कब तक का व्यूव है? तीन महिने, चार महिने तीन चार महिने का व्यूव आपका स्टॉक है पहले अशोक लेलन्ड पर सवाल ले लें, एक सो बावन की, मतलब अल्मूस सेम अज जो अभी चल रहा है भाव, तीन साल का जो अभी नियर टम का नजरिया अब अशोक लेलन्ड पर कैसे लग रहा है से आपको तीन साल तक का अगर व्यू हो? अशोक लेलन्ड बहुत अच्छा है, क्योंकि अशोक लेलन्ड में हम लोग पॉजिटिव थे, अभी प्राइस थोड़ा बढ़ गया है, पर इसके बावजूद अगर आपका लंबी अवधी का नजरिया है, तो जरूर निवेशित रह सकते हैं, खास बात ही है कि कमर्शियल व बसेस के ओडर मिल रहे हैं, तो ये सारे अगर साथ में रखा जाए, तो अशोक लेलन्ड में हम लोग पॉजिटिव हैं, और लगता है कि यहां पे और भी अच्छा प्राफिट मिलने की संभाब ना रहेगी, पर नजरिया एक साल का रखिये, कोई हडबडानी की जरूरत न हैं, जल्दी से एक व्यू, सोना कॉमस्टार पर भी आपके तरफ से ये स्टॉक भी इनके पास हैं, अबराल मैं ये कहूंगा कि जो शेत्र से सोना कॉमस्टार जुड़ा हुआ है, वहां पे एक पॉजिटिव मोमेंटम और ट्रैक्शन है, और जो एवी रिलेटेट जो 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 कन्फूशन, जो इशूज हैं, वो आटो मोबील मैनुफैक्चरर्स पर हैं, पर जो एंसिलेरी कंपनीज हैं, वहां पे ये सब दिक्कते नहीं हैं, और इसी शेत्र में सोना बिल्ड़ु काम करते हैं, तो हमारे जो फेवरिट आटो एंसिलेरी कंपनीज हैं, उन में से स होना बिल्ड़ु हैं, और यहां पर जरूर निरेशित रही हैं, चाहिए तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मजबूत सेशन की उम्मीद है, चाहर दिनों से डाउ बढ़ रहा है, आज बाजारों के बंद होने के वक्चीस-तीस पॉइंट उपर डाउ फ्यूचर से और साथ-सतर पॉइंट उपर नैस्डिक फ्यूचर तो अमेरिका के एक्शन पर भी नज़र आएगी, और जो फेड क के लिए मजबूत सपोर्ट का लेवल है, सतर पॉइंट की रेंज, और उपर इस तुनों पर अठराजार छेस्सो चालिस, अठराजार साथ-ससो पचीस वो रेंज है, जिसके पार जाने में हो रही है, मुश्किल, बैंक डिफ्टी का जाना तक सवाल है, कल के लिए तैयालि संकेतों के दम पर बनेगा लेकिन हमारे अपने संकेतों के दम पर मिट के अपरोफ्समा के अपशेरों जो बड़िया एक्षिन बना हुआ है, वो एक्षिन कल भी आप आगे बढ़ने की उम्मीद कर सकते हैं, धेर सारी खबरे आने वाली भी है, और आने की तैयारी में भी ह बोधिलाल उस्वाल के चंदन तापडिया का करते हैं स्वागत स्वागत चंदन जी कल के बाजार में ऑप्शन की स्ट्राइजी कहा जी नमस्कार देखे बाजार एक दाइरे में है बड़ अच्छी बात यह है कि उसके बावजुद भी थोड़े से डिक्लाइन तो खरेदारी की सला रखेंगे इसका एक सो पच्पन का कोल है जो चार रुपे के असपास बंद हुआ है दो रुपे का सपोर्ट रहेगा आठ रुपे तक के चागेट रहेंगे तो एक कंपनी रहेगी पावर से आरे सी और दूसरा आईटी से रहेगा डिक्सन जी धन्यवाद करेंगे चंदन जी कल के ऑप्शन स्ट्राटेजी के लिए और सुधीप सार लॉंग टर्म की स्ट्राटेजी के कॉल्स आपके तरफ से जी जिस शेर का मैं पहले जिकर करना चाहूंगा वो है होटल शेत्र से लेमन ट्री होटल जैसे हम जानते हैं कि होटल टूरिजम होस्पिटालिटी सेक्टर में बहुत अच्छा बाउंस आया है कोविट के बाद जो रिवेंज टूरिजम कहा जा रहा है उसका बहुत बढ़ दिनों में भी यह मोमेंटम बरकरार रहेगा यहीं उमीद किया जा रहा है यहां पर हम लोग 120 रुपयार का टार्गेट रखके एक साल के लिए खरिदारी की सला दे रहे है कंपनी कुछ री स्ट्रक्चरिंग भी कर रहा है और री स्ट्रक्चरिंग के जरिए इनका जो कैश लिक्विडिटी इंप्रूव हो जाएगा जो कि आने वाले दिनों में कंपनी को मार्जिन इंप्रूव करने में और भी हल्प करेगा दूसरा कंपनी जिसका मैं जिकर करना चाहूंगा APL Apollo Tubes इसमें भी बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिला है और यहां पे खास बात यह है कि स्ट्रक्चर पाइप्स जो की कंपनी मैनुफैक्चर करता है यहां पे एक revolution जैसा हो रहा है और सरकार के तरफ से सारे authorities के है और करीबन 12-1300 जो railway station का renovation होगा उसमें भी बहुत बड़ा काम APL Apollo Tubes को मिलने की उमीद रहेगी इसके अलावा सारा जो सरकारी प्रोजेक्ट्स है, constructions है, agriculture है, हर जगा पे जो structure tubes है, इनका इस्तमाल हो रहा है और जिसका बहुत बड़ा फाइदा APL Apollo को मिल रहा है यहां प जी, लंबी आवदी के लिए 11 Tree Hotels और APL Apollo, यह स्टॉक पसंद है सुधीब बंदुपाद घैजी को, धन्यवाद करेंगे सर, हमारे साथ शो में शामिल होने के लिए, वक्त एक ब्रेक का है, देखते रहिए जी बिजनिस